शुभ मध्याह्न। मेरा नाम Mahi Chaudhary है। मैं कक्षा आठवीं की छात्रा आप सबके समक्ष पर्यावरण प्रदूषण पर एक सुलेख प्रस्तुत करने जा रही हूँ। प्रदूषण प्रदूषण के विभिन्न प्रकारों में पर्यावरण प्रदूषण एक गंभीर समस्या है। यह समस्या भारत की ही नहीं बल्कि पूरे विश्व की है। हम ये कह सकते हैं कि सौरमंडल में पृथ्वी ही एकमात्र ग्रह है जहाँ जीवन के होने के पूर्ण प्रमाण है। पृथ्वी के वातावरण में अठहत्तर प्रतिशत नाइट्रोजन, इक्कीस प्रतिशत ऑक्सीजन तथा एक प्रतिशत अन्य गैस शामिल है। इन गैसों का पृथ्वी पर समुचित मात्रा में होना जीवन के लिए अनिवार्य है। जब किंतु जब इन गैसों का अनुपातिक संतुलन बिगड़ जाता है और ये जीवन के लिए हानिकारक साबित होती है, हम इसे ही प्रदूषण कहते हैं। प्रदूषण के कई रूप होते हैं, जल प्रदूषण, वायु प्रदूषण, मृदा प्रदूषण आदि। प्रदूषण के कारण उद्योगों से निकलने वाले रासायनिक अपशिष्ट पदार्थ जल एवं मृदा प्रदूषण के कारण बनते जा रहे हैं। साथ ही साथ इसके कारण वातावरण में विषैली गैस भी फैल रही है। पेड़ों के पर्याप्त संख्या में न होने के कारण भी वातावरण में विषैल गैस जमा होते जा रही है। मनुष्य सामान ढोने के लिए पॉलीथीन का प्रयोग करता है और प्रयोग के बाद उन्हें यूं ही फेंक देता है, जो कि नालियों को अवरुद्ध कर पानी एक जगह जमा कर प्रदूषित करते जा रही हैं। प्रदूषण के दुष्परिणाम। पर्यावरण प्रदूषण का सर्वाधिक प्रतिकूल प्रभाव मानव के स्वास्थ्य पर पड़ते जा रहा है। प्रदूषण के कारण आज मनुष्य का शरीर अनेक बीमारियों का कारण बनते जा रहा है। शहर में इतनी ज़्यादा विषैल गैस फैल रही है जिसके कारण मनुष्य का सांस लेना भी मुश्किल होते जा रहा है। प्रदूषण के निवारण के लिए उपाय: कूड़े करकट का संग्रह, निकासन एवं निस्तारण की व्यवस्था, उद्योगों की चिमनियों की ऊंचाई थोड़ी अधिक और हो, कोयले अथवा डीजल के इंजनों का उपयोग कम किया जाए, प्रदूषित जल को प्राकृतिक जल स्रोतों में गिराने से पूर्व शैवाल की कुछ जातियां तथा जल कुंभी के पौधों को उगाकर प्रदूषित जल को शुद्ध करना चाहिए। इसके अलावा और भी कई सारे तरीके हैं जिस जिससे हम अपने वातावरण में बढ़ते प्रदूषण को रोक सकते हैं। धन्यवाद।